हमारे insurance advisor हमें बताते हैं कि वो राज सिंग चौहान नाम के customer को health insurance के फायदे समझा रहे थे लेकिन राज ने कहा कि वो और उनकी family completely fit and fine है और उनके हिसाब से health insurance जैसी चीज उनके काम की नहीं है उसी insurance advisor से हमें पता चलता है कि राज ने ठीक 6 महीने बाद उन्हें दोबारा call किया और काफी सारी companies के plans compare करने के बाद उन्होंने तुरंत अपने लेक family health insurance plan चुन लिया इस sudden change की वज़ा जानने के लिए हमने हमारे customer राज से feedback call पर बात करी जहां वो में बताते हैं कि वो एक high stress working environment में काम करते हैं जहां उन्हें 50 लोगों की team को manage करना पड़ता है एक Sunday जब वो अपनी wife और बेटी के साथ घर पर बैठे हुए थे तब ही अचानक हाट में pain होने के कारण वो बेहोश हो गए hospital में surgery के दोरान उने कुछ दिन वहाँ admit रहना पड़ा उनका total will साड़े 4 लाख रुपे बन करके आया जिसने राज की सारी savings खतम कर दी और उनके उपर financial stress अलग से डाल दिया राज की story से हम सभी viewers को ये message देना चाहते हैं कि जिन्दगी की ये दौड बहुत uncertain है एक study के हिसाब से medical inflation हर साल 15% की तेजी से बढ़ रहा है यानि कि जिस surgery पर आज साड़े 4 लाख रुपे खर्च हो रहे हैं उसी surgery पर अगले 10 साल में 14 लाख खर्च हो सकते हैं कई cases में लोगों के savings account में इतना पैसा ही नहीं होता कि वो hospital बिल पे कर पाए उन्हें फिर रिष्टेदार हो और जगा जगा से लोन उठाना पड़ जाता है इसलिए आपका एक decision to invest in health insurance आपका और आपकी family का future secure कर सकता है